जय श्री राम। सबसे पहले माननीय मुख्यमंत्री जी श्री योगी आदित्यनाथ जी के श्री चरणों में चरण वंदन है, चरण स्पर्श है। और आज आपको ट्वीट करके एक विशेष बात यह बताना चाहते हैं जिसकी की आवश्यकता महसूस हुई कि शायद आपसे ज़्यादा इस विषय पर हमारी सुनवाई कहीं और नहीं हो सकती। मैं डॉक्टर Poonam sharma काशी की रहने वाली हूँ और मौनी बाबा रामलीला कमेटी की मैं कोषाध्यक्ष के पद पर इस समय हूँ। विगत 524 वर्षों से चली आ रही संत श्री मौनी बाबा की रामलीला, जिसका वास होने जा रहा है, जिसको लुप्त किया जा रहा है और इसके पीछे का जो कारण है 524 वर्ष की हो रही रामलीला, जिसमें पहली रामलीला चित्रकूट रामलीला समिति की और दूसरी संतों की रामलीला जो होती है, जिसमें भाव प्रधान मुख्य रामलीला है, जिसमें तमाम महिलाएँ, बच्चे, बूढ़े जो अपने मन की अभिलाषा उस भगवान के भरत मिलाप के दर्शन के करने के बाद पूरी करते हैं। और पहले दिन की जो रामलीला, जिसमें कि काशी नरेश के आने के कारण ही पूरा प्रशासन उनकी सुरक्षा व्यवस्था में रहता है, पूरा मैदान खाली रहता है और वह भीड़ दूर दूर से जिनके पास पास होते हैं, टिकट होते हैं, वह इस रामलीला को देख पाते हैं, जिनके पास टिकट नहीं होते वो इसमें शामिल नहीं हो पाते। इसलिए आपसे यह करबद्ध प्रार्थना है कि इस विषय को आपके संज्ञान में डालना ज़रूर हमने उचित समझा, क्योंकि आप हमारे उस पद पर हैं, आपकी वह गरिमा है और आपके ही संचालन में, आपके वक्तव्य के, आपके पेपर में वक्तव्य को पढ़ने के बाद ही हमारी समिति ने, हम लोगों ने यह निर्णय किया था, हमारे महंत श्री ने यह निर्णय किया था कि उन्होंने, आपने आदेश दिया है कि रामलीला खुले मैदान में होगी, खुले मंच से होगी। लेकिन किन्हीं कारणों से प्रशासन ने कल तक हम लोगों को अंधेरे में रखा कि आपका परमिशन हो चुका है और आज हम लोग अपनी विजयदशमी की लीला करने के बाद यह पता चलता है, बड़े दुख के साथ आज आपको यह बताना पड़ रहा है कि संतों की यह भावपूर्ण जो रामलीला हो रही है उसको उन्होंने कह दिया कि इसको आप वहाँ करने का परमिशन नहीं देंगे, वहाँ आप नहीं कर सकते। तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करती हूँ, आपसे यह पूछना चाहते हैं कि मेरा ये वक्तव्य, एक महिला का ये वक्तव्य और मेरा ही नहीं, काशी की तमाम जनताओं की तरफ से, तमाम महिलाओं की तरफ से ये प्रश्न मैं कर रही हूँ, न कि मैं रामलीला समिति से जुड़ने के नाते, कि बचपन से हम लोगों ने भी अपने समय में देखा है, अपने घर वालों के साथ उंगली पकड़ के जाते थे और आज ऐसा कौन सा कारण आ गया जो प्रशासन ने इसके लिए परमिशन नहीं दी। तो हमें प्रशा, प्रशासन से ऐसा कुछ सहयोग भी नहीं चाहिए विशेष। चार छः आठ दस पुलिस वाले खड़े हो जाते हैं, उनको यह एक हम लोग को बल रहता है और मुश्किल से बीस से पच्चीस तीस लोगों में हमारे रामायणिया वहीं मंच पर रामायण कह लेते हैं और फिर हमारा वहाँ से रथ थोड़ी दूर उठ के आता है। लेकिन किन कारणों से आज इसे रोक दिया गया? क्या प्रशासन कहीं दबाव में है, किसी के धनबल के दबाव में है या किसी के जनबल के दबाव में है? इस विषय को जानना चाहेंगे। माननीय मंत्री जी, आपसे यह निवेदन है और आपका जो पावर है, आपकी जो क्षमता है, इसे हम जानते हैं कि और एक बात और आपको याद दिलाना चाहेंगे कि विगत दस वर्ष हो गए जबकि हम लोग अयोध्या शोध संस्थान के माध्यम से हर वर्ष रामलीला का आयोजन घाट पर करते हैं, जिसको आपने स्वयं देखा था नाव पर भ्रमण करते हुए देव दीपावली के दिन, जिसमें आपने ही यह कहा था कि इस रामलीला को स्थान मिलना चाहिए। लेकिन आज हमारे एमएलसी साहब हैं, हम लोगों ने कई जगह इस विषय को रखा, लेकिन आपसे भी इस विषय को कहना और पूछना चाहेंगे और आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि यदि आपका आदेश मिल जाए तो रात भर के अंदर चूँकि इतनी जागरूकता और इतनी लोलुपता हम लोगों के अंदर है कि हमें कोई आडंबर वाली तैयारी नहीं करनी है। यदि आप कहते हैं, आपका आदेश मिलता है तो हम लोग कल उसी मैदान में अपना भरत मिलाप छोटे प्रारूप में करेंगे, लेकिन करेंगे यदि आपके आदेशानुसार। और महंत जी से तो हम लोगों ने बहुत, चूँकि आज दशमी का जो हमारे, हमारी लीला थी उस चौका घाट के मैदान में तो तमाम जनता को प्रश्न का उत्तर देते देते ही महंत श्री तो इतने मर्माहत हो गए कि वह इस विषय को कहने के लिए भी अंदर से उनका उत्साह नहीं जगा। तो हम लोग रामलीला समिति के माध्यम से और काशी की जनता के माध्यम से ये आपसे करबद्ध प्रार्थना और निवेदन करते हैं कि कृपया हमारे इस निवेदन को सुना जाए। रात बहुत हो गई है, लेकिन फिर भी हमने इसी समय चूँकि दशमी करके आए हैं तो अंदर से एक उत्साह बल भी है कि राम के विषय की चर्चा है, इसलिए आपसे ज़रूर बताया जाए। और आप एक राम भक्त हैं, आप हमेशा आगे आगे बढ़कर अपना कार्य किए हैं और आगे बढ़ते चले आ रहे हैं, तो आपसे एक बार ये फिर से निवेदन करेंगे कि हमारे इस प्रश्न पर विचार करें और निवेदन करेंगे कि अगर ऐसा कुछ आदेश आप दे दें, सुबह तक भी मिल जाए, दिन में बारह बजे तक भी अगर आपका आदेश हो जाता है, आप हमारी बातों को सुन लें, तो आपके आदेश का पालन हम करेंगे। कोरोना के प्रोटोकॉल को देखते हुए या जैसा नियम आप कहेगा, जैसा आपका आदेश होगा, आपके आदेश के तहत ही हम लोग अपनी इस लीला को करेंगे। नहीं तो संतों का ये जो बल है और इतने वर्षों की 524 वर्ष की ये जो क्रिया उस नाटिमली के भरत मिलाप मैदान में होती चली आ रही है, यह लुप्त हो जाएगी, जिससे जनमानस बहुत ही मर्माहत है, बहुत ही पीड़ित है। तो आपसे काशी की जनता की तरफ से बारंबार निवेदन है। मैं Poonam sharma एक बार पुनः आपको प्रणाम करती हूँ और आपके आदेश की प्रतीक्षा में मैं पुनः आपके प्रतीक्षा के इंतजार में प्रणाम।